प्रियंका चोपा ने कुछ इस तरह किया था ग्रिह प्रवेश सोशल मीडिया पर फोटो हो रहा है वारल बलेवुड के बाद हॉलिवुड में अपनी पहचान बनाने वाली भारतिये एक ट्रेस प्रियंका चोपा की एक तस्वीर तेजी से सोशल मीडिया पर वाहल हो रही है सोशल मीडिया पर फोटो को सार्जा कर दावा किया जा रहा है कि प्रियंका चोपा ने कोरोना वारस खुआरंटीन समय के दवरान इस नए घर में प्रवेश किया है तस्वीर को देखने के बार ऐसा लगता है कि भारतिय संस्कृति के तहत प्रियंका चोपणा ने अपने नए में ग्रिह प्रवेश की है इस तस्वीर को सबसे पहले डिजाइनर मसाबा गुपता ने हाउज अफ मसाबा नाम के सोशल मीडिया प्लेट फॉम पर साज़ा किया है मसाबा ने कहा कि हमने प्रियंका चोपणा और निक जुनास के ग्रिह प्रवेश समारों के दोरान एकदम सही समय पर ये तस्वीर ली है मसाबा ने ही प्रियंका चोपणा के लोग को भी स्टाइल किया था तस्वीर में प्रियंका चोपणा को दिल से मुस्कुराते हुए देखा जा सकता है इस विशेश मौके पर क्वांटिको अभिनेत्री ने मसाबा गुपता द्वारा डिजाइन की गई एक सफेद पोशाक पहनी थी जिसे उन्होंने एक चमकीले नारंगी दुपते के साथ जोड़ा था प्रियंका के इस तस्वीर को साज़ा करते हुए मसाबा ने कैप्शन में लिखा है कि प्रियंका चोपणा जो नास ग्रिह प्रवेश समारो के दौरान खुश करने वाले वाई दे रही है बता दें कि प्रियंका ने अपने करियर के बारे में चर्चा करते हुए एक किताब अनफिनिश लिखा है प्रियंका चोपणा ने नई किताब अनफिनिश में अपने जीवन के सफर को बताया है हाला कि इसी बीच उनकी किताब के कुछपन ने सोशल मीडिया पर लीख हो गए है इस किताब के लीखपनों में भी प्रियंका चोपढ़ा द्वारा चुपचाप अमेरिका के एक शहर में ग्रिह प्रवेश करने की बात कही डा रही है हाला कि यूँ तो यह तस्वीरे निक जुनास के फैन कलब ने शेयर की है लेकिन एक ट्रेस ने भी अपनी किताब के इन पनों को शेयर करते हुए लिखा है no spoilers please प्रियंका चोपढ़ा के इस ट्वीट पर लोग खू深 कमेंट कर रहे है और अपनी प्रतिक्रिया दे रहे है बतादे हाल ही में प्रियंका चोपढ़ा की फिल्म दिवाइट टाइगर रिलीज हुई है इस फिल्म को भैंस की काफी अच्छी प्रतिक्रिया मिल रही है